What's up everyone, welcome back to the channel. तो गाइस आज बारी आ गई है जब हम नेशनल इनकम के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कवर करने वाले हैं और ये वाले क्वेश्चंस करने के बाद आपको इस यूनिट से कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा और इतने क्वेश्चंस प्रैक्टिस करके आपके नंबर अच्छे आने की गारंटी है। तो बहुत अच्छे तरीके से आपको ये वाले क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं। कल हम लोग एडीएस करने वाले हैं और उसके बाद फिर आखिरी दो दिन में हमारे पास काफ़ी सारी चीज़ें होंगी रिवाइज करने के लिए, प्रिपेयर करने के लिए। एक बार पूरा पूरा सिलेबस का क्विक रिवीजन करेंगे। तो there are a lot of things to do for the last two days, but अभी फिलहाल सिलेबस पूरा कर लो, कल तक अपना मैक्सिमम पोर्शन कवर कर लो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कर लो, फिर और बहुत कुछ करेंगे। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं और आज नेशनल इनकम के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखते हैं। चलिए जल्दी से लेट्स बिगिन। तो शुरू करते हैं बेटा जी हम लोग सवालों के साथ। और सबसे पहला क्वेश्चन देखो हमारे पास, बिल्कुल लेटेस्ट 2010, 13, 17, 18, 22, देख रहे हो कितनी बार रिपीट हुआ है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत अच्छे से आपको पता होना चाहिए। Distinguish between stock and flow, बिल्कुल शुरुआत इसी से होती है। स्टॉक क्या है, फ्लो क्या है, डिफरेंस की फॉर्म में आ सकता है या कुछ आइटम्स दे देगा आपको, बोलेगा कैटेगराइज करो कि ये स्टॉक है या फ्लो है। कहीं भी एक नंबर में, तीन नंबर में इससे क्वेश्चन आ जाता है। तो स्टॉक वेरिएबल किसको बोलते हैं? कोई भी वेरिएबल जो एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम पे मेजर किया जाता है। फ्लो वेरिएबल कौन सा होता है? जो over a period of time measure किया जाता है। तो जब आपने चैप्टर पढ़ा है तो बहुत डिटेल में मैंने कवर किया है। तो देखो स्टॉक क्या है? The variable which is measured at a particular point of time, या फिर फ्लो क्या है? The variable which is measured over a period of time. ठीक है, इसमें कोई टाइम डायमेंशन नहीं है, मतलब कि कोई लिमिट नहीं है, बस एक पॉइंट पे मेजर किया जा रहा है। यहाँ पे टाइम डायमेंशन होता है। इसके बाद ये एक स्टेटिक कॉन्सेप्ट है, चेंज नहीं होता, ये डायनामिक है, साल में ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता रहता है। फिर एग्जाम्पल्स लिख देंगे। ठीक है, अगला सवाल आता है बच्चों, discuss briefly the circular flow of income in a two sector economy with the help of a suitable diagram. अब देखो तीन नंबर में ऐसा सवाल आता है, सर्कुलर फ्लो को डिफाइन करो। नेशनल इनकम से नॉर्मली छह नंबर, तीन नंबर, एक नंबर, यही क्वेश्चन का पैटर्न रहता है। तो सिक्स मार्कर्स में आ सकता है, थ्री मार्कर्स में आएगा एक क्वेश्चन और एक वन मार्कर में आएगा। तो अब देखो कैसे डिफाइन करोगे, पहले आप पूरा डिफाइन कर देना कि सिंपल इकोनॉमी में दो ही सेक्टर्स होते हैं, हाउस होल्ड और फर्म। हाउस होल्ड ऑनर्स है फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन के और कंज्यूमर्स है गुड्स और सर्विसेज के। फर्म प्रोडक्शन करती है गुड्स और सर्विसेज का और हाउस होल्ड्स को बेचती है। इसको सिंपलेस्ट फॉर्म बोलते हैं। ठीक है, उसके बाद हम इसका डेफिनेशन लिख देंगे कि सर्कुलर फ्लो है क्या। सर्कुलर फ्लो में आप पूरी डेफिनेशन लिख देना, it refers to the cycle of generation of income, है ना, पूरा डेफिनेशन जो मैंने आपको पढ़ा है।
उसके बाद डायग्राम बना दो और डायग्राम के बाद आप ये वाली दो लाइंस लिखना। कौन सी वाली भला? ये वाली, कि आउटर लूप में क्या है और इनर लूप में क्या है। ये आप बाद में लिखना कि आउटर लूप में हम लोगों ने क्या दिखाया है। आउटर लूप में हमने सर्विसेज और गुड्स एंड सर्विसेज ऐसे दिखाया, और इनर लूप में देखो खर्चा और यहाँ पे भी खर्चा। तो इनर लूप में पैसे की बात हुई है तो उसको हम मनी फ्लो बोलते हैं, आउटर लूप में गुड्स और सर्विसेज की बात हो रही है तो उसको हम रियल फ्लो भी बोलते हैं। ठीक हो गया बेटा जी, चलो सर डन है। अगला सवाल क्या है? Distinguish between real and money flow. मैंने आपको अभी बताया, जहां पे भी सर्कुलर फ्लो में गुड्स और सर्विसेज का फ्लो होता है उसको रियल फ्लो बोलते हैं, जहां पे भी सर्कुलर फ्लो में पैसे का फ्लो होता है उसको मनी फ्लो बोलते हैं। ठीक है जी। इसके बाद नाम भी इनका दूसरा आपको पता होना चाहिए, फिजिकल फ्लो, नॉमिनल फ्लो। बहुत डिटेल में हमने पढ़ा है इसको जब हमने चैप्टर कवर करा, फिर हमने जीएनजी में रिविजन करा, तो बहुत अच्छे तरीके से आपको क्लिक करना चाहिए अभी। इसके बाद अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है, देखो इस तरीके का सवाल आने के हाई चांसेस रहते हैं। Which of the following expenditures incurred are on intermediate products and which are on final products. आपको बताना है कि कौन सा इसमें इंटरमीडिएट पे हुआ है, कौन सा इसमें फाइनल पे हुआ है। तो देखो सबसे पहले purchase of ticket for a train journey by an individual. एक कंज्यूमर ने डायरेक्टली ट्रेन जर्नी के लिए ट्रेन की टिकट खरीदी, तो टिकट खरीदी तो वो उसको रीसेल तो नहीं करेगा ना, वो उससे फर्दर प्रोडक्शन करेगा, कंज्यूमर है डायरेक्टली कंज्यूम कर रहा है, तो ये फाइनल में आ जाएगा। ठीक है, तो पहला वाला तो फाइनल में आएगा। Purchase of eatables by a firm, एक फर्म ने ईटेबल्स खरीदे हैं तो फर्म क्या करेगा, उसको रीसेल करेगा या उससे फर्दर प्रोडक्शन करेगा, तो फर्म के लिए ये क्या हो गया, इंटरमीडिएट हो गया। Purchase of a car by an employer for office use by his employees, एक एम्प्लॉयर ने गाड़ी खरीदी, अब देखो गाड़ी खरीदी है तो एक साल से ज्यादा उसके पास पड़े रहेगी, उसकी इन्वेस्टमेंट के तरीके से काम करेगी, तो ये भी एक फाइनल गुड हो जाएगा। ठीक है जी, तो फाइनल प्रोडक्ट में फर्स्ट और थर्ड आ जाएगा, इंटरमीडिएट में सेकंड आ जाएगा। इसके बाद अगला सवाल, अगला सवाल आ गया बच्चों, distinguish between factor income and transfer receipts. नहीं, इसको ठीक कर लो, distinguish between factor income and transfer payments. यहां पे जो हमें डिफरेंस लिखना है वो फैक्टर इनकम और ट्रांसफर पेमेंट्स का बताना है। तो देखो एक इनकम है, एक खर्चा है। नॉर्मली कई बार कुछ बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि फैक्टर इनकम ट्रांसफर इनकम का लिखना होगा, जल्दी से पढ़ते ही नहीं है, तो ऐसे घुमा भी सकता है। क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना है, फैक्टर इनकम और ट्रांसफर पेमेंट। ओके, तो इनकम में क्या लिखोगे, देखो factor income factors of production को मिलती है अपनी सर्विसेज देने के बदले में, है ना, तो वो एक इस तरीके का इनकम है जो अगर वो मेहनत करके कमा रहे हैं तो it is not a earning, it is not a receipt concept, it is an earning concept. ठीक है, तो हम बोलेंगे सबसे पहले फैक्टर इनकम बायलेटरल होती है। बायलेटरल का मतलब गिव एंड टेक होता है कि उन्होंने अपनी सर्विसेज दी तो उनको वो पैसा मिला। Factor incomes are relating to factors of production. Factors of production होता है गुड्स और सर्विसेज के बदले में मिलता है। फिर एग्जाम्पल लिख देंगे। ट्रांसफर पेमेंट क्या होता है? ट्रांसफर पेमेंट होता है जो बिना किसी मेहनत के पे किया जाता है, राइट। तो transfer payments are unilateral.
These are not relating to any kind of work और services rendered by the owners. Examples क्या हो जाएंगे? चैरिटी हो जाएगा, ग्रांट्स हो जाएगा, ये सब ट्रांसफर पेमेंट्स वाले, ठीक है। State and discuss briefly the three main components of NFIA. Very important question. NFIA के कंपोनेंट्स आपको पता होने चाहिए। NFIA में बच्चों सबसे पहले आता है कॉम्पनसेशन टू एम्प्लॉइज, ठीक है, दूसरा आता है income from property and entrepreneurship, तीसरा आता है नेट रिटेन्ड अर्निंग्स। परफेक्ट है। तो NFIA के कंपोनेंट्स आपको बहुत शानदार तरीके से याद होने चाहिए। NFIA के कंपोनेंट्स बिल्कुल भी मिस आउट मत करना, एग्जामिनेशन में आने के हाई चांसेस रहते हैं। परफेक्ट हो गया। चलो भाई आगे चलते हैं, ये हमारा डन है। तो अगला सवाल है बेटा जी, distinguish between consumption goods and capital goods. अब देखो कंजम्पशन गुड्स और कैपिटल गुड्स फिर फाइनल गुड्स की ही कैटेगरीज है, है ना। फाइनल गुड में जब आप आगे जाते हो तो कंजम्पशन गुड्स कंज्यूमर्स के लिए हो जाती है और कैपिटल गुड्स मेनली जो बिजनेस में रखी है फॉर लॉन्ग टर्म, राइट। तो देखो क्या है, consumption goods satisfy human wants directly, capital goods satisfy human wants indirectly. तो इनकी डायरेक्ट डिमांड होती है, इनकी डिराइव्ड डिमांड होती है। ये कोई प्रोडक्शन कैपेसिटी प्रमोट नहीं करते, तो बस कंज्यूम कर लिए जाते हैं। ये हेल्प करते हैं प्रोडक्शन कैपेसिटी रेज करने में। फिर एग्जांपल्स लिख सकते हैं। अच्छा, इसके अंदर कंजम्पशन गुड्स में फर्दर कैटेगरीज भी होती हैं, durable, semi durable, non durable services. ये कैपिटल गुड्स डायरेक्टली ही एक ही रहते हैं। चलो भाई अगला सवाल आता है, distinguish between depreciation and capital loss. एक और अच्छा क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। डेप्रिसिएशन और कैपिटल लॉस में क्या फर्क होता है बच्चों? डेप्रिसिएशन देखो, अब किसी एसेट का वैल्यू कम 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 हो रहा होता है यूजेज की वजह से, वेयर एंड टीयर की वजह से, नई टेक्नोलॉजी आने की वजह से, तो डेप्रिसिएशन है। कैपिटल लॉस क्या होता है? वो एसेट ही खत्म हो जाए तो उसको क्या बोल देते हैं हम? कैपिटल लॉस बोल देते हैं। तो it refers to the loss in the value of asset due to unforeseen obsolescence. Please ध्यान रखना, unforeseen obsolescence. Natural calamities, thefts, accidents, यहां से एक नंबर का सवाल बन जाता है कई बार। फोरसीन लिख देते हैं एक में, एक में अनफोरसीन लिख देते हैं, बच्चा कंफ्यूज हो जाता है कि कौन सा था, याद नहीं आता, तो प्लीज इसका ध्यान रखना। डेप्रिसिएशन के लिए प्रोविजन बनता है, कैपिटल लॉस के लिए कोई प्रोविजन नहीं बनता क्योंकि वो अनएक्सपेक्टेड होता है, कभी भी हो सकता है। कोई नहीं चाहता कि उसका एसेट में कैपिटल लॉस हो। ओके चलो भाई अगला सवाल आता है, distinguish between factor cost and market price. मैं चाहता हूं कि इस तरीके के सवाल आए आपके बोर्ड्स में तो मजा आ जाएगा। 2022 में आया हुआ है। क्या फर्क होता है फैक्टर कॉस्ट में और मार्केट प्राइस में? तो फैक्टर कॉस्ट और मार्केट प्राइस के अंदर एक ही डिफरेंस होता है और वो होता है नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस का। तो हम लिखेंगे factor cost refers to the amount paid to factors of production for their contribution. Factor cost is market price minus NIT, और मार्केट प्राइस क्या होता है? The price at which product is sold in the market. It is factor cost plus NIT. ठीक है, अगला सवाल होता है बच्चों difference between domestic product and national product, very important. इस ईयर के लिए भी ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत ध्यान से आपको करना है, एग्जामिनेशन में आने के हाई चांसेस। क्या डिफरेंस होगा डोमेस्टिक प्रोडक्ट में, क्या डिफरेंस होगा नेशनल प्रोडक्ट में। जहां जहां बच्चों डोमेस्टिक प्रोडक्ट की बात आएगी ना, जहां जहां डोमेस्टिक इनकम की बात आएगी, वहां वहां ध्यान रखना डोमेस्टिक टेरिटरी में होना चाहिए वो सारा का सारा काम। अभी डोमेस्टिक प्रोडक्ट है तो जितने भी गुड्स और सर्विसेज प्रोड्यूस हुए हैं डोमेस्टिक टेरिटरी में, वो डोमेस्टिक प्रोडक्ट कहलाएगा। जब भी हम नेशनल की बात करेंगे, नेशनल प्रोडक्ट, नेशनल इनकम, वहां पे इंपॉर्टेंट होता है नॉर्मल रेजिडेंट। वहां क्या जरूरी है कि वो हमारा नॉर्मल रेजिडेंट है या नहीं है। तो अगर हमारे नॉर्मल रेजिडेंट ने कोई प्रोडक्ट बनाया है, चाहे वो हमारे देश में बनाया है चाहे बाहर बनाया, हमारे रेजिडेंट ने बनाया, तो वो हमारी नेशनल इनकम का पार्ट बन जाएगा। National product is the money value of all the final goods and services produced by normal resident during a financial year. ठीक है, इसमें income of residents of a country होता है, उसके अंदर normal residents of the country होता है। इसके बाद net factor income from abroad, NFIA, NFIA is not included. Domestic में एनएफआईए नहीं होता, वहां पे एनएफआईए इंक्लूड होता है, NFIA is included. National में तो होता ही है। ठीक है, चलो भाई स्क्रीनशॉट लेना है, लेते चलो भाई साथ साथ। चलिए जी, अगला सवाल क्या है सर? अगला सवाल है when can domestic product be more than national product. अब देखो मैंने आपको बताया है, जैसे फैक्टर में और मार्केट के अंदर एनआईटी का डिफरेंस होता है, वैसे ही डोमेस्टिक और नेशनल में किसका फर्क होता है? डोमेस्टिक और नेशनल में जो फर्क होता है, अगर आपको डोमेस्टिक से नेशनल पे जाना है तो एनएफआईए इसमें प्लस करना पड़ता है, net factor income from abroad इसमें प्लस करना पड़ता है। तो सपोज करो कि ये 100 है, इसमें 20 रुपए प्लस का आ गया, तो ये 120 होगा हमेशा। ये 100 है, ये 40 हो गया तो ये 140 होगा। सवाल है डोमेस्टिक प्रोडक्ट ज्यादा कब हो सकता है नेशनल प्रोडक्ट से? तो ज्यादा तभी होगा अगर ये नेगेटिव में हो। एनएफआईए अगर नेगेटिव में हो तो डोमेस्टिक ज्यादा हो जाएगा। सपोज इसका वैल्यू माइनस फोर्टी है तो 100 माइनस फोर्टी will be 60। तो देखो डोमेस्टिक 100 का आ गया ना, डोमेस्टिक ज्यादा आ गया ना। तो हम क्या बोलेंगे, when NFIA is negative it means that when factor income from abroad would be less than factors income to abroad, तो domestic income can be more than national income. ठीक है, परफेक्ट है बच्चों। चलो सर अगला क्या है, एक्सप्लेन या define the problem of double counting in the computation of national income, state any two approaches to correct the problem of double counting. Yes, double counting क्या होता है? देखो जब भी आप वैल्यू एडेड मेथड से नेशनल इनकम निकाल रहे होते हो तो वहां पे आपको ये ध्यान रखना होता है कि आपको सिर्फ वैल्यू एडिशन ऐड करना है, है ना। जैसे कि सपोज करो कि हम लोग लेते हैं, देखो जब भी वैल्यू एडेड मेथड से नेशनल इनकम निकालते हैं तो वहां पे प्रोडक्शन प्रोसेस में हो रहा होता है कि एक पहले प्रोड्यूसर ए है, फिर बी है, फिर सी है, इसने कोई सामान बनाया 500 का, ठीक है, जीरो से बनाया, फिर इसने 500 का सामान किसी को बेचा तो उसके लिए वो इंटरमीडिएट कंजम्पशन हो गया, उसने वो 800 का बनाया, फिर इसने 800 का ये सामान किसी को बेचा, 800 से फिर उसने बेचा 1200 रुपये में। तो अगर देखा जाए तो कुछ लोग ये बोल देते हैं कि भैया इसकी जो टोटल देश की इनकम हुई है वो कितनी हो गई, 1200 और 800 2000 और 5 2500, 2500 हुई है। लेकिन ये गलत हो जाएगा, 2500 नहीं हुई है। सर 2500 क्यों नहीं हुई? देखो बच्चों 0 से 500, इसने तो 500 का वैल्यू एडिशन किया, इसने 800 कमाए लेकिन इसने 500 दिए भी तो थे उस चीज के, तो वैल्यू एडिशन तो मात्र 300 का हुआ है। इस 800 में 500 ये वाला भी इंक्लूडेड है, हाँ या ना, ठीक है ना। अब यहां पे देखो इसने अगर 1200 कमाए तो इसने 800 दिए भी तो हैं, तो इसने सिर्फ कितने कमाए हैं, 400। <coughs> तो 5 3 8 और 4 12, 1200 ही देश का नेट इनकम हुआ है। तो हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं कि अगर आप ये वाला वैल्यू ले लोगे तो ये 500 दो बार काउंट हो गया, 800 दो बार काउंट हो गया। इसी को हम प्रॉब्लम ऑफ डबल काउंटिंग बोलते हैं। सर इसको सॉल्व कैसे किया जाए, कैसे बचा जाए इससे, तो दो अप्रोच होती है, या तो आप वैल्यू एडिशन लो, इसको हम बोलते हैं वैल्यू एडेड मेथड, या तो वैल्यू एडेड मेथड, या फिर बिल्कुल लास्ट वाला लो ये, इसको हम बोलते हैं फाइनल आउटपुट मेथड। तो डबल काउंटिंग से बचने के लिए या तो आप वैल्यू एडेड मेथड यूज करोगे या फिर आप फाइनल आउटपुट मेथड यूज करोगे। ओके, देखो क्या लिखा हुआ है, double counting refers to counting an output more than once while passing through various stages. In measuring the national income, the value of only final goods and services is to be included. However, the problem of double counting arises when value of intermediate good is also included. दो तरीके हैं इसको अवॉइड करने के। Number one is final output method, number two is value added method. ठीक हो गया बच्चों, कर लो फटाफट से। अगला सवाल क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है explain mixed income of self employed and give an example. तो नेशनल इनकम में जब हम इनकम मेथड से कैलकुलेट करते हैं नेशनल इनकम, तो पांच कंपोनेंट्स होते हैं, profit, rent and royalty, interest, mixed income, COE. तो छोटे क्वेश्चन में आपको ऐसे कोई एक कंपोनेंट भी पूछ सकता है कि मिक्स्ड इनकम क्या है, तो हम बोलेंगे mixed income of self employed refers to surplus और deficit amount which is earned from production process by the enterprise which are not corporated, जो कंपनीज नहीं है, ऐसे बिजनेसेस ने जो पैसा बनाया है उनकी इनकम को हम मिक्स्ड इनकम में डालते हैं। These type of enterprises are generally owned by the members of household sector, individually चला रहे होते हैं, छोटे बिजनेसमैन चला रहे होते हैं। Mixed income is also known as operating surplus. देखो ये बोल रहा है कि मिक्स्ड इनकम को ऑपरेटिंग सरप्लस भी बोलते हैं। अब देखो मैं क्या बोलूंगा कि मिक्स्ड इनकम को ऑपरेटिंग सरप्लस नहीं बोल रहे, ठीक है, यहां पे हमें ऐसा नहीं लिखना, Mixed income is also known as operating surplus, हम ऐसा नहीं बोलेंगे, ये हम नहीं बोलेंगे, ये लाइन नहीं लिखोगे आप। ऑपरेटिंग सरप्लस के लिए हम जो पढ़ते आए हैं आप वही लेके चलो, आप कंफ्यूज नहीं होगे। ऑपरेटिंग सरप्लस में तो आपको याद रखना है profit plus rent and royalty plus interest, बस यही होता है। आपको अलग से मिक्स्ड इनकम में, मिक्स्ड इनकम को ऑपरेटिंग सरप्लस नहीं बोलना है, ठीक है। ऑपरेटिंग सरप्लस वही है, फिर एग्जाम्पल लिखना है इसका, बस that is it. Okay, तो आप इतना ही लिखोगे, ये ऑपरेटिंग सरप्लस का इससे कोई लिंक नहीं है। चलो आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्या है, What precautions should be taken while estimating national income by production method? बहुत ध्यान से देखो, प्रिकॉशंस किसी भी मेथड के आ सकते हैं, तो तीनों ही मेथड के प्रिकॉशंस प्लीज याद करके जाना। कौन-कौन से प्रिकॉशंस आपको लेने हैं जब आप नेशनल इनकम एस्टिमेट करोगे, कौन से मेथड से? प्रोडक्शन मेथड से। तो जब आप प्रिकॉशंस लिखोगे तो कोई भी चार प्रिकॉशंस आप लिख सकते हो। इंटरमीडिएट गुड्स इंक्लूड नहीं करने, sale and purchase of second hand goods include नहीं करने, production of services for self consumption include नहीं करने, production of goods will be included. सारे के सारे मैंने प्रिकॉशंस आपको समझाए हुए हैं। कोई भी चार प्रिकॉशंस जो आपको याद रहे आप लिख सकते हो एग्जाम में। अगला सवाल, प्रिकॉशंस बताओ कौन से मेथड से? इनकम मेथड से। इनकम मेथड के प्रिकॉशंस आ सकते हैं, इसको अभी जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो। अगला सवाल बच्चों, next important question is, precautions बताने हैं हमारे estimating national income by expenditure method. Expenditure से भी प्रिकॉशंस, तो देखो तीनों ही मेथड के, चाहे वो वैल्यू एडेड मेथड हो, चाहे वो इनकम मेथड हो, चाहे वो एक्सपेंडिचर मेथड हो, तीनों ही मेथड से आपको प्रिकॉशंस याद करने हैं। It is very very important, please ध्यान रखना, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्या आता है सर? अगला सवाल है बच्चों, वेरी इंपॉर्टेंट, सावधान इंडिया सवाल, आ जाओ जी। नेशनल इनकम में इस तरीके के सवाल आने के चांसेस हाई है। Give the meaning of nominal GDP and real GDP. Real GDP और नॉमिनल जीडीपी का क्या मतलब होता है, और which of these is the indicator of economic welfare, कौन सा इंडिकेटर इनमें से इकोनॉमिक वेलफेयर का सही इंडेक्स है। तो देखो मैं सबसे पहले आपको बता दूँ कि इकोनॉमिक वेलफेयर के लिए आपको जो लेना है वो है रियल जीडीपी। रियल जीडीपी क्यों लेना है? क्योंकि इसके अंदर इन्फ्लेशन का कोई इंपैक्ट नहीं होता। इसके अंदर हम क्वांटिटी आज की लेते हैं लेकिन प्राइस बेस ईयर का लेते हैं। क्यू वन पी जीरो इसके अंदर कॉन्टेक्स्ट चलता है। रियल और नॉमिनल में यही फर्क होता है बच्चों। नॉमिनल जीडीपी जब आप कैलकुलेट करते हो तो नॉमिनल जीडीपी में आप आज का ही प्राइस लेते हो, आज की ही क्वांटिटी लेते हो। इसको national income at current prices भी बोलते हैं। लेकिन रियल में हम क्या करते हैं, प्राइस बेस ईयर का लेते हैं, क्वांटिटी आज की लेते हैं। तो यही दोनों में फर्क होता है और रियल ही एक बेहतर इंडेक्स होता है। Nominal GDP refers to GDP at current prices, देखो करंट प्राइसेस पे होता है, जबकि रियल जीडीपी कांस्टेंट प्राइसेस पे होता है। बाकी सारी चीजें सेम रहती हैं, दोनों में फर्क सिर्फ प्राइस का है बच्चों। ओके, तो ज्यादा बेटर कौन सा है? Real GDP.
रियल जीडीपी एक बेहतर इंडिकेटर होता है जब हम इकोनॉमिक वेलफेयर की बात करते हैं, ठीक है। चलो भाई अगला सवाल क्या आता है, GDP is an indicator of welfare loses its significance if the distribution of income turns unequal. Justify the given statement with valid reason. देखो बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। कई बार मैंने आपको जब ये टॉपिक पढ़ाया था मैंने आपको समझाया था, कुछ लोग जीडीपी को डायरेक्टली वेलफेयर से लिंक कर लेते हैं, लेकिन जीडीपी का वेलफेयर के साथ कई बार डायरेक्ट कनेक्शन नहीं होता। हाँ ये अच्छी बात है, जब हम देश की ग्रोथ देख रहे होते हैं तो हम जीडीपी को देखते हैं, बट क्या ग्रोथ के साथ वेलफेयर भी हो रहा है, क्या जीडीपी वो भी दिखा रहा है? तो उसमें हमने कुछ पॉइंट्स पढ़े थे जो ये जस्टिफाई करते थे कि जीडीपी कई बार डायरेक्ट इंडिकेटर नहीं है अच्छे वेलफेयर का। तो जैसे सबसे पहले बोल रहा है if the distribution of income turns unequal. अब सपोज करो आपकी जीडीपी तो बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, लेकिन वो जीडीपी जो बढ़ रहा है वो प्रोडक्शन सिर्फ और सिर्फ एक छोटा सेक्शन ऑफ द सोसाइटी कर रहा है जो rich section of the society है। तो भाई देश में प्रोडक्शन होगा तो जीडीपी तो बढ़ता हुआ दिखेगा, लेकिन उसका फायदा सिर्फ और सिर्फ रिच सेक्शन को हो रहा है, तो वहां पे रिच और रिच होता चला जाएगा और गरीब बेचारा गरीब रह जाएगा, तो अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हो जाएगा इनकम का, इनइक्वालिटीज बढ़ती चली जाएंगी। तो भैया जीडीपी तो बढ़ रहा है लेकिन वेलफेयर कम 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 होता जा रहा है। तो हम लोग इसीलिए बोलते हैं कि जरूरी नहीं है कि जीडीपी बढ़ने से वेलफेयर भी हो। जीडीपी बढ़ने से वेलफेयर तब होगा if there is equal distribution of income. ठीक है, देखो क्या लिखा है, yes this is absolutely correct, a rise in GDP alone may not result in increase in economic welfare, it is only significant when distribution is equal. ठीक हो गया। इसके बाद आ रहा है explain how non monetary exchange are limitation in taking gross domestic product as an index of welfare. ये भी पूछ सकता है कि नॉन मॉनेटरी एक्सचेंज बताओ। अब देखो नॉन मॉनेटरी एक्सचेंज होती है बेसिकली जिसके अंदर पैसे का लेन देन नहीं होता। नॉन मार्केट ट्रांजैक्शंस बोल लो, जैसे हमारी सर्विस ऑफ हाउस वाइफ्स होता है, सर्विस ऑफ मदर्स होता है, किचन गार्डनिंग होता है, जो घर में चीजें होती हैं हमारे वेलफेयर के लिए, ये सारी चीजें कभी मार्केट प्लेस में एंटर ही नहीं करती हैं, कोई पैसे का लेन देन ही नहीं होता, तो हम नेशनल इनकम में कंसिडर भी नहीं करते इनको। लेकिन हमारे वेलफेयर के लिए तो यही सबसे अच्छा है ना, हमें सबसे ज्यादा खुशी तो इन्हीं चीजों से मिलती है ना। तो जीडीपी बढ़ रहा है लेकिन अगर ये चीजें नहीं है तो हम बोलेंगे कि वेलफेयर कहाँ से है भाई, तो वो चीज यहाँ लिखनी है। Non monetary transactions are quite evident in rural areas where payment for farm labours are often made in kind than cash, right, कि बहुत सारे ऐसे रूरल एरियाज में फार्म लेबर्स को जो पैसा दिया जाता है वो काइंड में दे दिया जाता है, but such transactions are not recorded because these are outside the monetary system of exchange. इसीलिए जीडी अंडर जीडीपी अंडर एस्टिमेटेड रह जाता है। तो नॉन मॉनेटरी एक्सचेंज जीडीपी का एक इनअप्रोप्रिएट इंडेक्स बना देते हैं वेलफेयर का। ठीक है, चलो भाई How can externalities be a limitation? अब देखो एक पॉइंट अब एक्सटर्नैलिटीज पे आ गया। सर एक्सटर्नैलिटीज क्या है? अब देखो एक्सटर्नैलिटीज भी मैंने आपको क्या पढ़ाया था कि किसी भी एक्टिविटी के पॉजिटिव्स या नेगेटिव इंपैक्ट, पॉजिटिव के लिए आपको अप्रिशिएट नहीं किया जा रहा, नेगेटिव के लिए आपको पिनलाइज नहीं किया जा रहा। जैसे आपने सपोज करो वही वाली बात है कि आपकी फैक्ट्री से प्रोडक्शन हो रहा है, प्रोडक्शन हो रहा है, प्रोडक्शन हो रहा है, जीडीपी बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, लेकिन जो आपकी फैक्ट्री स्मोक प्रोड्यूस कर रही है उसका कोई हिसाब किताब नहीं है। जो आपकी फैक्ट्री से वेस्ट जनरेट हो रहा है, दुनिया भर के लोगों का पॉल्यूशन से परेशान कर रहे हो, उस पर कोई हिसाब किताब नहीं हो रहा, तो ये एक नेगेटिव एक्सटर्नैलिटी है। अब देखो जीडीपी तो बढ़ रहा है लेकिन ये कितना नुकसान हो रहा है वेलफेयर को, इस पर कोई ध्यान नहीं दे रहा। सिमिलरली अगर आप ऐसे ही कोई अच्छा काम कर रहे हो, आपने पेड़ लगाए हैं, आपने कुछ इस तरीके की एक्टिविटी करी है जहां से लोगों का बहुत बड़ा वेलफेयर हो रहा है, लेकिन जीडीपी से उसका कोई लिंक ही नहीं है, तो वो एक पॉजिटिव एक्सटर्नैलिटी है। तो वेलफेयर के लिए तो बहुत अच्छी चीज़ है लेकिन जीडीपी में कंसिडर ही नहीं करी जाती। तो इसीलिए हम लोग बोलते हैं एक्सटर्नैलिटीज भी एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जो ये बोलता है कि सिर्फ जीडीपी देख लेने से वेलफेयर हो रहा है ये कोई श्योरिटी नहीं है। ठीक हो गया बच्चों, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो। अगला सवाल क्या आ रहा है, only one product X is produced in the country. बहुत ध्यान से समझेंगे, देखो क्या लिखा हुआ है, एक प्रोडक्ट एक्स ही प्रोड्यूस किया गया है देश में। Its output during the year 12 and 13 was 100 units and 110 units respectively. 2012 में जो क्वांटिटी है वो 100 यूनिट्स हैं, 2013 में जो क्वांटिटी है वो 120 यूनिट्स है, 110 यूनिट्स है। ओके ठीक है। The market price of the product was 50 and 55। जो P है वो 50 है, जो P1 है वो 55 है। ठीक हो गया। Calculate the percentage change in real GDP and nominal GDP in the year 2013 and 2012 as the as 2012 as base year. ठीक है जी, परफेक्ट है। देखो आपको क्या दिखाना है, आपको ये बताना है कि कितना परसेंट चेंज हो रहा है रियल जीडीपी और नॉमिनल जीडीपी 2013 में। ठीक है जी, देख लेते हैं हम लोग। सबसे पहले हम लोग ले लेते हैं कि 2012 में, ठीक है, आ, कितना कितना प्राइस था और 2013 में कितना कितना प्राइस था। देखो हम सबसे पहले 2013 का 2013 का नॉमिनल जीडीपी निकाल लेते हैं। तो 2013 का जो नॉमिनल जीडीपी है वो कितना है sir? Price in P one into Q one, P one into Q one, तो ये आ जाएगा 110 इंटू पचपन, सिक्स जीरो फाइव जीरो आ गया, ये आ गया सिक्स जीरो फाइव जीरो। तो नॉमिनल जीडीपी तो ये आ गया सर 2013 में, ठीक है। अब हम रियल जीडीपी भी निकाल लेते हैं, या पहले 2012 का भी नॉमिनल जीडीपी निकाल लो। अब 2012 का नॉमिनल जीडीपी निकाल लेता हूं। तो 2012 का लेना है मुझे, तो 2012 का आ जाएगा P one into Q one, P one into Q one, P one कितना है हमारे, मतलब इसी का प्राइस और इसी का क्वांटिटी, 2012 का ले रहा हूं मैं, 50 इंटू हंड्रेड, ये आ गया 5000, ठीक है। इसका मतलब 2012 में जो नॉमिनल जीडीपी था वो तो ये था, 2013 में जो नॉमिनल जीडीपी है वो ये है, ठीक है। तो मुझे बताओ 12 से 13 में चेंज कितना आया, तो मैं बोलूंगा change in nominal GDP, change in nominal GDP 6050 और 5000, तो चेंज आ गया बच्चों 6050 माइनस 5000, ये आ गया 1050 का चेंज, ठीक है। अब अगर मुझे इसका परसेंटेज निकालना है तो आपको सीधा कहां लिखूं, यही लिख दूं, percentage change in nominal GDP will be 1050, ध्यान रखना जो आपने चेंज निकाला है, ठीक है, अपॉन जो 2012 का है, 2012 को बेस लेके चल रहे हो ना, 5000 इंटू हंड्रेड, तो 1050 अपॉन 5000 into hundred, 1050 divided by 5000 into hundred, twenty one percent, twenty one percent बच्चों चेंज आ रहा है हमारा नॉमिनल जीडीपी में। तो आपको कभी भी ऐसा चेंज का परसेंटेज निकालना हो ना, calculate the percentage change in real and nominal GDP, दो साल का अगर परसेंटेज चेंज निकालना हो तो उसका फॉर्मूला हमेशा ये होता है फाइनल माइनस, पूरा लिख देता हूं, final minus initial upon initial into hundred. बढ़िया सवाल है, बहुत ध्यान से देख लो इस तरीके का। अभी तो नॉमिनल नॉमिनल निकाला है, अब रियल निकालते हैं, ठीक है। रियल जीडीपी, रियल जीडीपी 2012 के रिस्पेक्ट में price into quantity, price into quantity तो यही वाला लेंगे, 50 इंटू हंड्रेड, 5000 आ जाएगा। 2013 की रिस्पेक्ट में बच्चों प्राइस पहले वाला ही लेना है, क्वांटिटी 2013 की लेनी है, ठीक है। प्राइस पहले वाला ही लेना है, प्राइस 50 लेंगे, क्वांटिटी 110 लेंगे, प्राइस 50 लेंगे, क्वांटिटी 110 लेंगे तो ये 5500 आ जाएगा। 2013 में 5500 आ गया। देखो रियल में क्या करते हैं, रियल में प्राइस बेस वाला लेते हैं, नॉमिनल में क्या करते हैं हम लोग, नॉमिनल में प्राइस भी सेम ईयर का था, क्वांटिटी भी सेम ईयर की थी। 2012 में यही वाला पूरा डेटा था, 2013 में यही वाला पूरा डेटा था। रियल में क्या करना है, रियल में हमेशा जो प्राइस है वो बेस ईयर का लेना है, तो प्राइस हमने 2012 का ही रखना है दोनों केस में। 15 टू 1000 एक बार और 15 टू 110 एक बार, 1000 नहीं 100 सॉरी, 15 टू 100 एक बार और 15 टू 110 एक बार। ये आ गया। अब चेंज देख लो बस, चेंज क्या है, change in real GDP is 5500 final है, 5000 इनिशियल है, तो 500 का चेंज आ रहा है। परसेंटेज में कैसे निकालोगे, परसेंटेज चेंज कैसे निकालोगे, तो परसेंटेज चेंज निकलेगा 500 final minus initial upon initial 5000 into hundred, तो कितना आ जाएगा आपके पास, ये 10% आ जाएगा। ठीक है, ये देखो zero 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 five one, ten percent answer. तो देखो आंसर में percentage change in real GDP 10% आ रहा है, percentage change in nominal GDP 21% आ रहा है। ये हमारे पास फाइनल आंसर्स बनते हैं 10% और 21%। ठीक है जी, जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो, बढ़िया सवाल है। चलो अगला क्या है, if the nominal GDP is 1200, अब बड़े ध्यान से देखेंगे क्या दिया है हमारे पास सवाल में। नॉमिनल जीडीपी सर 1200 है, प्राइस इंडेक्स 120 है, रियल जीडीपी निकाल दो। तो सीधा सीधा फॉर्मूला होता है, price index is nominal upon real into hundred. Price index कितना दिया हुआ है, प्राइस इंडेक्स 120 दिया हुआ है, नॉमिनल कितना है 1200, रियल हमें निकालना है इंटू हंड्रेड, तो रियल इधर भेज दो, रियल is 1200 upon 120 into hundred. ठीक है, तो हमारे पास यहाँ पे सिंपल है, जीरो से जीरो खत्म, बारह इंटू वन जीरो जीरो, एक हज़ार आंसर आ जाएगा। ठीक है, एक हज़ार से बारह सौ हुआ है तभी तो ये वन ट्वेंटी दिया हुआ है। ठीक है जी, तो रियल हमारा वन थाउजेंड आ जाएगा। डन है जी, परफेक्ट है। प्लीज मेक श्योर करोगे आप स्क्रीनशॉट ले लो। डन सर। चलिए ऐसे ही हमारे पास बच्चों ये क्वेश्चन है, रियल जीडीपी दिया हुआ है, gross GDP at current prices is ये। ठीक है, करंट प्राइसेस का मतलब क्या होता है, करंट प्राइसेस का मतलब नॉमिनल होता है, प्राइस इंडेक्स निकालना है, सीधा फॉर्मूला लगाओ, सीधा सीधा फॉर्मूला है बच्चों, nominal upon real into hundred. ऐसे ही ये है, ये भी आप खुद से ट्राई करोगे। आंसर मैं गलत भी लिख सकता हूं, ध्यान रखना, जरूरी नहीं है कि मैं सही लिखूंगा, तुम्हें खुद से करना है फिर मैच करना है। कुछ और आ रहा है तो कमेंट सेक्शन में बोलो, देखेंगे क्या गड़बड़ है। ओके चलो अच्छे तरीके से करो।
अगले सवाल पे चलते हैं बच्चों, चेक करो। Using the following formula calculate the and analyse the value of GDP. GDP निकालना है हम लोगों को, ओके ठीक है। नॉमिनल जीडीपी दिया हुआ है, रियल जीडीपी दिया हुआ है, हमें क्या निकालना है, हमें वैल्यू निकालनी है जीडीपी डिफ्लेटर की। ओके ठीक है, तो जीडीपी डिफ्लेटर कैसे निकलता है सर? जीडीपी डिफ्लेटर निकलता है नॉमिनल अपॉन रियल इंटू 100। तो पहले 2014-15 का निकाल दो, पहले सिर्फ इसका ले लो, तो नॉमिनल अपॉन रियल 6.5 अपॉन 6.5 इंटू 100, 100 ही आ जाएगा इसका वैल्यू, तो जीडीपी डिफ्लेटर 100 ही आ जाएगा। अब 16-17 का कैलकुलेट कर लो, 2016-17 का अगर आपको कैलकुलेट करना है वैल्यू तो फिर से नॉमिनल अपॉन रियल इंटू 100। एग्जाम में एन अपॉन आर मत लिखना, फुल फॉर्म यूज करना, नॉमिनल अपॉन रियल, ठीक है। नॉमिनल कितना है जी? नॉमिनल है सर 9, रियल कितना है 7.2 इंटू 100। चलो भाई 9 अपॉन 7.2 इंटू 100, 9 अपॉन 7.2, 125 वैल्यू आएगी, 125 इसका आंसर आ जाएगा। ले लो जल्दी से स्क्रीनशॉट, फिर आगे चलते हैं। डन सर, नेक्स्ट क्या है? Discuss any two differences between GDP at constant prices and GDP at current prices. Theory का सवाल है, आ सकता है। जीडीपी एट कांस्टेंट प्राइसेस में सबसे पहले आप क्या बता दोगे कि प्राइस हमेशा बेस ईयर का लेंगे। करंट प्राइसेस में हम लोग प्राइस जो लेंगे वो करंट ईयर का ही लेंगे। क्वांटिटी तो हमेशा करंट ईयर की होती है, प्राइस में डिफरेंशिएटिंग फैक्टर आता है, ठीक है। दूसरी बात, एक इनमें से इंडेक्स ऑफ इकोनॉमिक वेलफेयर है, एक इंडेक्स ऑफ इकोनॉमिक वेलफेयर नहीं है। इस तरीके से आप डिफाइन कर दोगे, ठीक है सर। चलो नेक्स्ट आ रहा है state the various components of expenditure method. ऐसा सवाल भी आ सकता है। एक्सपेंडिचर मेथड्स के सारे कंपोनेंट को डिफाइन करो। तो एक्सपेंडिचर मेथड के कंपोनेंट आपको पता है, private final consumption expenditure, government final consumption expenditure, gross domestic capital formation, उसके बाद नेट एक्सपोर्ट्स। ठीक हो गया बच्चों, परफेक्ट। अगला सवाल, discuss the various steps of expenditure method for calculating national income. National income अगर आपको कैलकुलेट करना है तो स्टेप्स बताओ बच्चों। स्टेप्स भी आप लोग प्लीज तीनों ही मेथड्स के तैयार करके जाना, इनकम मेथड के भी, एक्सपेंडिचर मेथड के भी, वैल्यू एडेड मेथड के भी। स्टेप्स में आपको करना ही क्या होता है, पहले स्टेप में आपको सिंपली सब में यही लिखना है कि आप देखो कितनी प्रोडक्शन यूनिट्स हैं। अगर एक्सपेंडिचर मेथड से लिख रहे हो तो आप लिख दो सबका खर्चा जोड़ दो, इनकम मेथड से लिख रहे हो तो आप लिख दो सबका इनकम जोड़ दो। उसके बाद अगर आप एक्सपेंडिचर मेथड में लिख रहे हो तो आप बोलोगे इन सबको जोड़ के जीडीपी एट एमपी पे पहुंच गए हम। इनकम मेथड से लिख रहे हो तो आप लिखोगे हम लोग एनडीपी एट एफसी पे पहुंच गए। फिर आपको सीधा डोमेस्टिक इनकम पे जाके दिखाना है और फिर आपको नेशनल इनकम पे जाके दिखाना है। ये स्टेप्स एज it is लिखने होते हैं। तो देखो क्या बोलेंगे, सबसे पहले The various steps involved in estimating national income by expenditure method are, सबसे पहले इकोनॉमिक यूनिट्स आइडेंटिफाई करो, कौन सा हाउस होल्ड, कौन सा प्रोडक्शन सेक्टर, कौन सा गवर्नमेंट, कौन सा रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड। फिर उनका फाइनल एक्सपेंडिचर क्लासीफाई करो, प्राइवेट, गवर्नमेंट, कैपिटल फॉर्मेशन यानी इन्वेस्टमेंट कितना हुआ है, नेट एक्सपोर्ट्स, सबको जोड़ो, जीडीपी एट एमपी पे पहुंच गए। फिर एनडीपी एट एफसी पे जाओ, GDP at F, GDP at MP से एनडीपी एट एफसी पे कैसे जाते हैं आपको पता है। उसके बाद फिर नेशनल इनकम पे चले जाओ। स्टेप्स को इसी तरीके से लिखना है बेटा। डन डन सर। अगला सवाल क्या है? How will you treat the following items while estimating the national income of India? चलो बताओ भाई। देखो दो चीजें होती हैं, दो चीजें हमेशा ध्यान रखना, आपको दो तरीके के क्वेश्चन आ सकते हैं कि ये बताओ कि नेशनल इनकम में आएगा या नहीं आएगा, या ये बताओ कि डोमेस्टिक इनकम में आएगा या नहीं आएगा। तो अगर वो डोमेस्टिक इनकम की बात कर रहा है ना बच्चों, तो ध्यान रखना डोमेस्टिक इनकम में डोमेस्टिक टेरिटरी में उस चीज का प्रोडक्शन होना चाहिए, ठीक है। डोमेस्टिक टेरिटरी में प्रोडक्शन कोई भी करे, हमारा रेजिडेंट करे, हमारा नॉन रेजिडेंट करे, अगर कोई चीज डोमेस्टिक टेरिटरी में हो रही है ना तो वो डोमेस्टिक इनकम का पार्ट बनेगा। नेशनल इनकम में क्या होता है? नेशनल इनकम में होता है कि हमारा नॉर्मल रेजिडेंट, चाहे वो हमारे देश में कोई प्रोडक्शन हो रहा है, चाहे वो हमारे देश के बाहर कर रहा है, अगर वो हमारा नॉर्मल रेजिडेंट कर रहा है ना, तो हम लोग उसको नेशनल इनकम में कंसिडर कर लेंगे, ठीक है। इस चीज का ध्यान रखना। आओ अब पहले नेशनल से चेक करते हैं। Salary received by Indian resident working in Russian embassy in India. अब मुझे एक बात बताओ, हमारे पास एक इंडियन रेजिडेंट है, ठीक है, हमारा इंडियन रेजिडेंट है जो कहां काम कर रहा है? रशियन एम्बेसी में काम कर रहा है, ठीक है, ये हमारी रशियन एम्बेसी में काम कर रहा है, कोई बात नहीं है तो इंडियन रेजिडेंट, इंडियन रेजिडेंट है, बहुत क्लियरली लिखा हुआ है, received by an Indian resident. तो अगर ये इंडियन रेजिडेंट है, कहीं बाहर काम करता है, कोई दिक्कत नहीं है यार, अगर वो बाहर भी काम करता है कोई इशू नहीं है, हमारे देश में ही तो पैसा लेके आएगा क्योंकि हमारे ही तो रेजिडेंट है, तो हमारी नेशनल इनकम में वो इंक्लूड होगा, एनएफआईए का पार्ट बन जाएगा। तो हम आंसर क्या लिखेंगे? Yes, it will be included in national income as it is a part of national income, factor income from abroad. ठीक है जी। नेक्स्ट आता है profit earned by Indian bank from its branches abroad. अब बड़े ध्यान से देखो, इंडियन बैंक है, इंडिया का रेजिडेंट हो गया, उसकी ब्रांचेस बाहर है, वहां से पैसा बना रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, है तो हमारा रेजिडेंट ना, हमारा रेजिडेंट है, पैसा बना रहा है, तो हमारी नेशनल इनकम इंक्लूड होगा। तो हम लिखेंगे yes, they will be included in the national income as they are a part of factor income from abroad. ठीक है, उसके बाद आता है goods and services tax received by the government. क्या है जी? क्या हमारे पास जीएसटी हमारे पास नेशनल इनकम में कंसिडर होगा? अब मुझे बताओ नेशनल इनकम क्या होता है? N N P at F C. National income बच्चों कंसिडर ही फैक्टर कॉस्ट पे होता है, और फैक्टर कॉस्ट से मार्केट प्राइस में जाएं तब एनआईटी जुड़ता है। मार्केट प्राइस के अंदर एनआईटी होता है, फैक्टर कॉस्ट में टैक्सेस का कोई लेना देना नहीं होता। तो हम क्या बोलेंगे? No, we will not be included in the national income because we calculate national income at factor cost. ठीक हो गया, परफेक्ट है। अब जरा देख लो डोमेस्टिक में इंक्लूड क्या चीज होगी क्या चीज नहीं होगी। तो डोमेस्टिक की बात करें तो डोमेस्टिक टेरिटरी में वो चीज होनी चाहिए बस। अगर हमारी डोमेस्टिक टेरिटरी में है तो हमारी डोमेस्टिक इनकम का पार्ट होगा। देखो, profits earned by branches of a country's bank in other countries. अगर एक कंट्री का बैंक अदर कंट्री में है, ठीक है, तो आप मुझे बताओ अगर हमारा बैंक सपोज एसबीआई है, एसबीआई इंडिया से कहीं बाहर है, सपोज लंदन में है, लंदन में वो कोई पैसा बना रहा है, ठीक है, तो अब वो नेशनल इनकम में तो जुड़ेगा क्योंकि एसबीआई हमारा रेजिडेंट है, लेकिन जब वो लंदन की ब्रांच से पैसा बना रहा है ना, तो वो हमारी डोमेस्टिक टेरिटरी नहीं है, वो हमारा डोमेस्टिक टेरिटरी नहीं है, तो वो हमारी डोमेस्टिक इनकम में ऐड नहीं होगा। खास ध्यान रखना बच्चों, डोमेस्टिक इनकम में डोमेस्टिक टेरिटरी मैटर करता है, नेशनल इनकम में नॉर्मल रेजिडेंट मैटर करता है। इस चीज को प्लीज अपने माइंड में क्लैरिफाई कर लो। ओके, हमारा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया अगर लंदन में बैठा है तो लंदन में वो हमारी टेरिटरी में तो नहीं हुआ ना, हमारी टेरिटरी में नहीं हुआ तो डोमेस्टिक इनकम में नहीं आएगा। ओके, देखो, profit earned by the branches of a country's bank in other countries, the profits earned by branches of a country's bank will not be included in domestic income as banks are located outside the domestic territory. ठीक है, अब दूसरा वाला तुम दो मिनट लेके सोचो और ट्राई करो फटाफट से कि वो आएगा या नहीं आएगा। Gifts given by an employer to his employee on Independence Day. Gift दिए हैं एक एम्प्लॉयर ने एक एम्प्लॉय को इंडिपेंडेंस डे पे, क्या ये आना चाहिए? देखो एम्प्लॉयर एम्प्लॉय है तो हमारी डोमेस्टिक टेरिटरी में ही, राइट। अब क्या ये हमारी इनकम का पार्ट बनता है? क्या कहीं भी ये चीजें ऐसी आई? क्या हमारे पास profit, rent and royalty, interest, mixed income, COE में कहीं भी wages and salaries paid in kind आया था? कोई भी गिफ्ट दिया गया है तो ये काइंड में दिया गया है, है ना। तो हम देखो क्या बोलेंगे, सर ये इंक्लूड होगा। क्यों होगा? क्योंकि this is a part of compensation of employees. क्या है? Gifts by employer are included in domestic income as they are compensation paid in kind. Next आता है purchase of goods by foreign tourist. बताओ जी, जो परचेज ऑफ गुड्स है, गुड्स खरीदे हैं, किसने खरीदे हैं? फॉरेन टूरिस्ट ने खरीदे हैं। हमारे पास वो गुड्स हमारी टेरिटरी में बने हैं, फॉरेन टूरिस्ट ने खरीदे हैं। तो बड़ा सिंपल सी बात है यार, देखो हमारे यहाँ पे अगर बने हैं, हमारे यहाँ से ही बाहर बेचे जा रहे हैं तो कोई फर्क नहीं पड़ता, हमारी टेरिटरी में बने हैं, हमने ही बेचे हैं, तो हमारी डोमेस्टिक इनकम में तो पार्ट बनना चाहिए भाई ये, ठीक है। तो purchase of goods by foreign tourist are exports and thus are a part of domestic income. चलो भाई, डन है जी, स्क्रीनशॉट ले लो। अगला सवाल क्या है? From the following data relating to a firm calculates its NVA at FC। चलो भाई वीडियो पॉज करके सॉल्व करना चालू कर दो फटाफट से, तुम्हारा एग्जाम है। जल्दी से मुझे बता दो NVA at FC कैसे कैलकुलेट होगा। NVA at FC पे जाने से पहले हम लोग GVA at MP पे चले। GVA at MP कैसे निकलेगा? Value of output minus intermediate consumption. Please full forms लिख के आना। वैल्यू ऑफ आउटपुट के लिए हमारे पास क्या फॉर्मूला होता है? वैल्यू ऑफ आउटपुट में हमें चाहिए sales plus change in stock minus intermediate consumption. Sir sales है क्या? सेल्स ये रहा 800। चेंज इन स्टॉक कैसे निकलेगा? क्या change in stock directly given है? नहीं सर, डायरेक्टली तो गिवन नहीं है, कैलकुलेट करना पड़ेगा। Closing stock minus opening stock, 20 minus 50 minus का 30। इंटरमीडिएट कंजम्पशन, क्या इंटरमीडिएट कंजम्पशन है? Subsidy, sales, depreciation, exports, intermediate purchases दिया हुआ है। लो सर, ठीक है जी, ये आ जाएगा हमारे पास 500 इंटरमीडिएट कंजम्पशन। चलो भाई 800 माइनस 30 है 770 माइनस 500, 270 हमारे पास जीवी एट एमपी आ गया। ठीक है, अब हमें निकालना था एनवीए एट एफसी। अभी हम कहाँ हैं? जीवीए एट एमपी पे। ये आ गया 270। ग्रॉस से नेट पे जाना है, ग्रॉस से नेट पे जाना है तो माइनस डेप यानी minus thirty. V A V A same है। मार्केट प्राइस से फैक्टर कॉस्ट पे आना है बच्चों, मार्केट प्राइस से फैक्टर कॉस्ट पे आना है तो आप माइनस कर दो NIT, IT minus subsidies, IT है, सब्सिडी तो मुझे दिख रहा है, सेल नहीं चाहिए, डेप्रिसिएशन नहीं चाहिए, एक्सपोर्ट नहीं चाहिए, क्लोजिंग स्टॉक ओपनिंग स्टॉक नहीं चाहिए, ये नहीं चाहिए, परचेज ऑफ मशीनरी नहीं चाहिए, इंपोर्ट ऑफ रॉ मटेरियल नहीं चाहिए। भैया हमें सिर्फ सब्सिडी दिया हुआ है, तो IT minus subsidy 0 minus 40 is minus 40, minus minus का 40। तो अब क्या वैल्यू लगाएंगे हम लोग? 270 माइनस 30 is 240, 240 minus minus plus 40 will be 280। किसमें था ये? लैक्स में, तो हम 280 लैक्स आंसर बोल देंगे। ठीक है बेटा जी, तो इस तरीके से हमारे पास वैल्यू एडेड मेथड का क्वेश्चन भी आ सकता है। बहुत सारी चीज़ें ऐसी दी हैं जो यूज ही नहीं होनी, तो आप प्लीज अपने बेसिक्स पे रहना, कंफ्यूज नहीं होना। ओके चलो सर, स्क्रीनशॉट ले लिया क्या? डन। अब आगे चलते हैं। चलो भाई अगला सवाल क्या है? लो जी, क्या निकालना है आपको? Find the value added by firm A, firm B and firm C. जब भी ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो एक टेबल बना लो हमेशा, ऐसा लिखो value added is value of output minus intermediate consumption. Value of output कैसे निकलता है? Sales plus change in stock minus intermediate consumption. कितनी फर्म का निकालना है? ए बी सी, तीन फर्म है, ठीक है, तो फर्म ए, फर्म बी और फर्म सी। उसके बाद मुझे टोटल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर भी निकालना है, तो इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है, हम लोग बस वैल्यू जोड़ देंगे, टोटल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर निकल जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अभी दिखाता हूं मैं आपको। चलो भाई, suppose firm A sold raw material to firm B for 1000। लो जी, ए ने रॉ मटेरियल बेचा बी को 1000 रुपए का, तो ए की तो सेल है 1000, बी की परचेज है 1000, ठीक है, और इसने सी को बेचा 600 का, तो इसकी सेल है, सी की परचेज है 600, सही हो गया। फर्म बी ने अपना प्रोडक्ट बेचा पार्टली टू प्राइवेट कंज्यूमर्स, 800 का इसने प्राइवेट कंज्यूमर्स का बेचा, and remaining product was exported for 600, बाकी इसने एक्सपोर्ट कर दिया, ठीक है, है तो सेल ही ना, तो इसने ए और सी में से किसी को कुछ नहीं बेचा। Firm C sold part of its firm C part of its to government for 500 for public consumption, remaining worth 500 was unsold stock left within it. Okay, अच्छा, यहाँ पे कुछ ना कुछ मिसप्रिंट हुआ हुआ है। फर्म सी सोल्ड ऐसे लिखेंगे, part of its stock to government. हमारे टाइपिस्ट कभी-कभी थक जाते हैं बेचारे काम करते करते, इसलिए बीच-बीच में शब्द गायब कर देते हैं। <laughs> देखो, फर्म सी ने बेचा part of its stock to government for rupees 500, ठीक है, 500 का माल तो सी ने बेचा सरकार को, सही है, और बाकी जो है 500 का उसके पास बचा हुआ है, बिका नहीं है, ठीक है, तो sales plus change in stock इसी में आ जाता है, बचा हुआ माल भी आप यहीं पे लिख दो, सही है, परफेक्ट है जी। अब आपको बोल रहा है बस आपको वैल्यू एडेड बताना है। एज्यूम करो कि फर्म ए ने कोई रॉ मटेरियल नहीं खरीदा, तो इसका इंटरमीडिएट कंजम्पशन तो जीरो हो गया, सही है, तो इसने कितना वैल्यू एडेड करा, 1600 माइनस जीरो, 1600 आ जाएगा। आठ और छः fourteen hundred, fourteen hundred minus one thousand, इसका भी 400 आ जाएगा, और इसका कितना आ जाएगा, 1000 माइनस 600, इसका भी 400 आ जाएगा। तो हमें सबसे पहले तो final value added by firm A, firm B and firm C. तो अगर मैं ए की बात करूं बच्चों तो 1600, बी की बात करूं तो 400, सी की बात करूं तो 400, ठीक है, 1600, 400, 400। और हमें क्या बताना है, प्लीज बड़े ध्यान से देखेंगे, calculate the total consumption expenditure. आपको ये देखना है कि टोटल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर कितना हुआ है। तो टोटल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर के लिए हमें यह देखना पड़ेगा कि भैया कितना कंज्यूमर्स को माल बेचा गया है, राइट। आओ देखते हैं फटाफट से टोटल कंज्यूमर्स को कितने का माल जो है वो बेचा गया है। आओ सर, ए ने तो बी और सी को बेचा था, तो ये तो कंजम्पशन के लिए नहीं है। बी ने अपना माल बेचा था प्राइवेट कंज्यूमर्स को 800 में, तो कंज्यूमर्स को कंजम्पशन के लिए एक तो 800 रुपए का माल बेचा गया है, रिमेनिंग प्रोडक्ट उसने एक्सपोर्ट किया था, ठीक है। सी ने अपना जो माल है वो बेचा था सरकार को 500 में फॉर पब्लिक कंजम्पशन। आओ जी, सरकार को बेचा 500 में फॉर पब्लिक कंजम्पशन, तो ये भी इसी में आ जाएगा, सही हो गया। और बस 500 तो उसके पास बचा हुआ ही है, तो 8 और 5 कितना होता है, 8 9 10 11 12 13, 1300 हमारे पास सीधा कंज्यूमर्स के लिए गया है, तो 1300 will be the total consumption expenditure, वो हम यहाँ पे आंसर लिख देंगे। डन हो गया। लो जी स्क्रीनशॉट फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है सर? अगला सवाल है बच्चों हमारे पास, क्या कैलकुलेट करना है? Estimate the missing values. Low sir, missing value calculate करनी है। मिसिंग वैल्यू कौन सी है? गवर्नमेंट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर और ऑपरेटिंग सरप्लस। बढ़िया सवाल, ले लो जल्दी से स्क्रीनशॉट, बहुत ही शानदार सवाल है। आपको मिसिंग वैल्यू एस्टिमेट करनी है। आपको जीडीपी एट एफसी दिया हुआ है by expenditure method and income method is 370। Okay ठीक है सर, ठीक है सर, एक्सपेंडिचर मेथड और इनकम मेथड से चीजें दी हुई हैं। चलो पहले एक्सपेंडिचर मेथड ही सॉल्व करके देखें। देखो एक्सपेंडिचर मेथड में हमारे पास हमें जीडीपी एट एफसी दिया हुआ है। कितना दिया हुआ है GDP at FC? GDP at FC is 370 crore. Okay, expenditure से मुझे चाहिए होता है जीडीपी एट एमपी। एक्सपेंडिचर से जीडीपी एट एमपी आता है, राइट। तो अगर मुझे जीडीपी एट एमपी पे जाना है और जीडीपी एट एफसी दिया हुआ है 370, तो फैक्टर कॉस्ट से मार्केट प्राइस पे जाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा? फैक्टर कॉस्ट से मार्केट प्राइस पे जाने के लिए मुझे सबसे पहले ऐड करना पड़ेगा, इसके अंदर फैक्टर कॉस्ट में ऐड करना पड़ेगा नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस। एनआईटी है क्या? एनआईटी एरा 20, 20 इसमें जोड़ दो तो 390 मेरा जीडीपी एट एमपी आ गया। अब मुझे पता है कि जीडीपी एट एमपी मेरा 390 आ गया। ये क्या क्या होता है? Government final consumption expenditure, gross domestic capital formation, private final consumption expenditure, net exports, यही होता है, ठीक है। अब मुझे ढूंढना क्या है? मुझे गवर्नमेंट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर ढूंढना है, ठीक है। इसको मैं जी रख देता हूं। क्या मेरे पास ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन है? Gross domestic fix capital formation है। फिक्स्ड में अगर मैं चेंज इन स्टॉक जोड़ दूंगा तो मेरा काम हो जाएगा। फिक्स्ड में चेंज इन स्टॉक जोड़ दो, 60 जोड़ दो इसके अंदर, तो 70 प्लस 60, 6 और 6 12 और 1 13, ये हो गया 130। आपको पता है ना, जब भी gross domestic fix capital formation दिया हो तो उसमें चेंज इन स्टॉक जोड़ना होता है। Okay, private final consumption expenditure ये रहा, कितना है जी? 210।
ये आ गया 210। नेट एक्सपोर्ट्स कितना है? नेट एक्सपोर्ट्स है क्या? नेट एक्सपोर्ट्स है माइनस का 20। ओके, ये आ गया माइनस का 20, हो गया काम। 390 इज जी प्लस, एक सौ तीस में से 20 हटाओ तो 110, 210 और 110 कितना होगा? 210, 310, 320, 320 इधर आके माइनस हो जाएगा, ये हमारे पास 70 आ गया मेरे हिसाब से तो 70। देखो government final consumption expenditure will be 70 crore. पहला वैल्यू तो हमारे पास 70 करोड़ आ गया, इसका स्क्रीनशॉट ले लो बच्चों आप जल्दी से, ठीक है, डन है। चलो अब हम इनकम मेथड से शुरू करते हैं। देखो इनकम मेथड से हमें मिलता है एनडीपी एट एफसी। हमारे पास क्या है? हमारे पास है GDP at FC. GDP at FC है कितना सर? 370, ठीक है। तो डीपीएफसी, डीपीएफसी तो सेम है, ग्रॉस से नेट पे जाना है तो इसमें करो माइनस डेप्रीसिएशन। डेप्रीसिएशन दिया है क्या? Consumption of fix capital is depreciation, 70 हटा दो इसमें से, तो ये वैल्यू आ गया 300। एनडीपी एट एफसी आ गया बच्चों 300, ठीक है। अब देखो एनडीपी एट एफसी के क्या क्या कंपोनेंट्स होते हैं। NDP at FC is profit, rent and royalty, interest, mixed income, COE. इसी को ऑपरेटिंग सरप्लस बोलते हैं। ये आया 300, इसको ऑपरेटिंग सरप्लस बोलते हैं, तो मैं इसको ऐसे लिख रहा हूं ऑपरेटिंग सरप्लस, ये मुझे ढूंढना है, प्लस मिक्स्ड इनकम। क्या मिक्स्ड इनकम दिया हुआ है? मिक्स्ड इनकम ये रही 40, मिक्स्ड इनकम 40 दिया हुआ है। COE is compensation of employees, क्या कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज दिया हुआ है? कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज दिया हुआ है 175। बस हो गया काम। 300 में से माइनस करो 175 और 40, 175 और 40 will be 85, 95, 205, 215 operating surplus. तो 300 में से 215 हटेगा तो ऑपरेटिंग सरप्लस आ गया 85। Operating surplus will be 85 crore. Operating surplus आ गया 85 करोड़। देखो ठीक है बच्चों, तो दिस इज हाउ आप एक नेशनल इनकम का क्वेश्चन ऐसा भी प्रैक्टिस कर सकते हो। मिसिंग फिगर वाला भी आपके एग्जाम में आने के हाई चांसेस हैं, तो अच्छे से इसकी भी तैयारी करनी है। ओके डन सर, चलो आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आ रहा है हमारे पास, अंतिम सवाल, from the following data calculate national income by income method and expenditure method. अब ये वाला जो सवाल है ये आप खुद ट्राई करोगे। Answer income method expenditure method से सेम ही आता है, 1000 करोड़ 1000 करोड़ आना चाहिए। बहुत सिंपल है, सॉल्व करके देखो, फॉर्मूलाज लगाओ। सर कैसे फॉर्मूलाज लगाऊं, मैं हिंट दे रहा हूं आप लोगों को, सीधा सीधा बहुत आराम से करते चले जाना। पहले इनकम मेथड से क्या निकालोगे? इनकम मेथड से बच्चों पहले एनडीपी एट एफसी निकालना। एनडीपी एट एफसी कैसे निकलता है? Profit plus rent and royalty plus interest plus mixed income plus COE.
अगर कोई इनमें से डायरेक्टली गिवन नहीं है तो इनके कंपोनेंट्स होंगे। एक बार आपके पास एनडीपी एट एफसी आ गया, बस फिर एनएनपी एट एफसी पे चले जाना। एनएनपी एट एफसी पे कैसे जाओगे? एनडीपी एट एफसी, इसमें एनएफआईए जोड़ लेना बस, ठीक है, परफेक्ट है। और अगर एक्सपेंडिचर मेथड से करना है तो पहले जीडीपी एट एमपी निकालना पड़ेगा। जीडीपी एट एमपी के चार कंपोनेंट्स याद है, government final consumption expenditure, gross domestic capital formation, net exports, private final consumption expenditure. बस फिर एनएनपी एट एफसी पे जाना है आपको। कैसे जाओगे? ग्रॉस से डेप हटा दो तो नेट पे चले जाओगे। डोमेस्टिक से नेशनल पे जाना है तो आपको करना है प्लस एनएफआईए। ग्रॉस से नेट पे जाने के लिए माइनस डेप, डोमेस्टिक से नेशनल पे जाने के लिए plus NFIA, PP same. Market price से फैक्टर कॉस्ट पे जाना है तो माइनस एनआईटी। लो जी, वैल्यूज भर लेना, दोनों का आंसर 1000 ही आएगा। जल्दी से करो और मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि आपका आंसर सेम आ गया या नहीं आया। बहुत बहुत ध्यान से करना है। सब बच्चों को कमेंट सेक्शन में इसका एग्जैक्ट प्रोसीजर लिखना है कि आपने कहाँ पे क्या वैल्यू भरी और कैसे इसका आंसर निकाला, ठीक है। अच्छे तरीके से प्रैक्टिस कर लो बच्चों, आज कल एडीएस करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है, बड़े ध्यान से करना है उसको भी, और फिर हम उसको कंप्लीट कर देंगे और फिर बहुत कुछ और रिवाइज करेंगे। Alright, thank you so much guys for joining in. एक डेढ़ घंटा लग ही जाएगा इसको आपको अच्छे से करने में, वीडियो को बहुत ध्यान से करना, सारी चीजें कंप्लीट करना। I am gonna see you all super soon, till then see ya, take care, bye bye.